हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा चैनल Magnet Brains पर। और मैं अभिषेक अग्रवाल आपका केमिस्ट्री फैकल्टी हाजिर हूं एक और दमदार, एक और अमेजिंग, एक और एक्साइटिंग सेशन लेकर, जिसमें अब हम डिस्कस करेंगे aldehydes और Ketones की physical properties क्या होती है भैया। क्योंकि देखो aldehydes Ketones का चैप्टर का आगाज हमने कर दिया है। प्रिपरेशन मेथड्स, जिसमें कॉमन मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, जिसमें एल्डिहाइड कीटोन दोनों बन सके, सिर्फ एल्डिहाइड बन सके वो मेथड ऑफ प्रिपरेशन, और सिर्फ कीटोन बन सके वो मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, वो सारी चीजें हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब भाई साहब प्रॉपर्टी की तरफ मूव करेंगे, हम प्रॉपर्टी की तरफ आगे बढ़ेंगे, जिसमें हम देखेंगे physical properties of aldehydes and ketones, कि aldehydes और Ketones की physical Properties क्या होती हैं। कार्बोक्सिलिक एसिड का मैंने पहले ही कहा, हम जिक्र सबसे बाद में करेंगे, पूरा कार्बोक्सिलिक एसिड का सेक्शन जो होगा वो बाद में हम डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ हम बात कर रहे हैं aldehydes और Ketones की, और चर्चा होगी इस वीडियो में physical Properties की, कि क्या physical Properties वो लोग एग्जिबिट करते हैं, तो वो चर्चा हम करेंगे इस वीडियो में। बाकी आपको पता है Magnet Brains के प्लेटफॉर्म के बारे में, नर्सरी से लेकर क्लास 12 तक के सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। हर एक चैप्टर, हर एक टॉपिक बहुत डिटेल में पढ़ाया गया है। यूट्यूब चैनल पर तो आपको इनके वीडियोस मिलेंगे, साथ ही मिलेंगे Magnet Brains की वेबसाइट magnetbrains.com पर भी। और जब वेबसाइट पर आप जाओगे तो आपको एडवांटेज ये मिलेगा कि वहां पर एक स्ट्रक्चर्ड और एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स आपको पूरा मिलेगा, यानी कि आपको वहां पर कंसेप्ट वीडियोस तो मिलेंगे, उसके साथ एनसीईआरटी के सोल्यूशन, सीबीएसई के सैंपल पेपर, Magnet Brains के sample paper, previous year question papers, उनके सॉल्यूशंस, उनका discussion, one shot revision, test series, मतलब कोई भी ऐसी चीज नहीं छोड़ी जो आपको वेबसाइट पर ना मिले और आपके एग्जाम के लिए जरूरी हो। तो वो सारी चीजें अवेलेबल है Magnet Brains की वेबसाइट, आपको बस जाना है और अपना टाइम इन्वेस्ट करना है। कोई फीस इन्वेस्ट नहीं करनी, कोई पैसा इन्वेस्ट नहीं करना, कोई सब्सक्रिप्शन बाय नहीं करना, कोई कूपन कोड नहीं खरीदना, क्योंकि 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है ये प्लेटफॉर्म। तो फायदा उठाएं और साथ में लोगों को भी अवेयर करें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं भैया physical Properties के बारे में। physical Properties में बहुत हद तक रोल जो रहेगा एल्डिहाइड और कीटोन में, वो रहेगा कार्बोनिल पार्ट का। आपको पता है कार्बोनिल पार्ट का हमने जिक्र किया है। कार्बोनिल पार्ट मतलब carbon having double bond oxygen, carbon having double bond oxygen. तो वो जो कार्बोनिल पार्ट की बात है वो क्योंकि पोलार नेचर का है, क्योंकि हमें पता है कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन में oxygen is electronegative and that makes the carbon electropositive. तो उस वजह से बहुत सारी केमिकल प्रॉपर्टीज, बहुत सारी physical Properties भी अराइज होती हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज तो अराइज होंगी, उनका डिस्कशन तो हम आगे करेंगे, लेकिन physical Properties भी बहुत सारी आती हैं हमारे सामने aldehydes और Ketones को लेकर। कौन-कौन सी वो प्रॉपर्टी है उनका डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं, जिसमें सबसे पहली प्रॉपर्टी ये लिखी आपके सामने भाई, सबसे पहली प्रॉपर्टी ये लिखी, talking about the physical state. अगर हम फिजिकल स्टेट की बात करें तो किस फिजिकल स्टेट में वो पाया जाएगा, तो देखो सबसे पहले शुरुआत करते हैं फॉर्मल्डिहाइड से, HCHO। It is a pungent smelling gas.
ये है जो एक पंजेंट स्मेलिंग गैस है और यही एक है जो आखिरी मेंबर इसका गैशियस है, क्योंकि इसके बाद जितने भी मेंबर्स हैं aldehydes और Ketones के वो या तो लिक्विड होंगे या बहुत हायर मेंबर पे चले गए तो सॉलिड मिलेंगे। तो it's a pungent smelling gas. Pungent मतलब एक बहुत ही खराब स्मेल जो होती है, जो नाक बंद करने वाली स्मेल होती है, उसे पंजेंट स्मेल कहते हैं। तो H C L, H C H O वही गैस है। एसिटल्डिहाइड जिसको हम कहते हैं ethanal, C H three C H O is a volatile liquid. So it's a liquid but volatile liquid है, मतलब एक ऐसा लिक्विड है जो बहुत आसानी से क्या कर सकता है, वेपराइज हो सकता है, बहुत आसानी से क्या कर सकता है, वेपर्स फॉर्म कर सकता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक वोलेटाइल लिक्विड हो जाएगा। कौन? C H three C H O. तो C H three C H O is a volatile liquid. तो इट्स अ वोलेटाइल लिक्विड मतलब वेपराइज हो सकता है बहुत आसानी से। However, other aldehydes and ketones up to 11 carbon atoms are colorless liquids. 11 carbon atoms तक ये colorless liquid होंगे, 11 के ऊपर solid हो जाएंगे, which is, uh, while still higher members are solid. तो still higher members जो होंगे वो solid होंगे, क्योंकि हमें पता है जैसे जैसे आप कार्बन की संख्या बढ़ाओगे, आप पहले मेंबर को देखो तो वो गैस था, दूसरे से 11वें तक लिक्विड था, 11वें के ऊपर जितने कार्बन मेंबर्स जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे van der Waals force of attraction बढ़ता है, क्योंकि ये चीज हमें पता है van der Waals force of attraction physical force है, जिसके कारण, जिसके कारण ही किसी की फिजिकल स्टेट डिफाइंड होगी। तो ये जो van der Waals force of attraction है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये जो van der Waals force of attraction है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टू द मॉलिक्यूलर मास। और भैया अगर आप कार्बन बढ़ाओगे तो जाहिर तौर पर आप मॉलिक्यूलर मास बढ़ा रहे होगे। You will keep increasing the molecular mass. As you keep increasing the molecular mass, van der Waals force of attraction will increase. That means molecules will come closer and closer to each other, and hence they will, uh, convert themselves from gas to liquid state and from liquid to solid state. इसलिए देख लो, पहला मेंबर सिर्फ क्या था इसका, गैस था HCHO। उसके बाद आप देख लो एल्डिहाइड से लिक्विड स्टार्ट हो गए, इथेनल से, और इथेनल से कहां तक जाएंगे ये, 11 कार्बन के एल्डिहाइड तक, और फिर 11 के ऊपर तो ये सॉलिड हो जाएंगे, तो they will be solid. Clear हो गई ये वाली बात? तो ये वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है। Smell generally pleasant smelling, however lower members have unpleasant pungent smell. Uh, जब हायर मेंबर्स पे जाओगे तो स्मेल प्लीजेंट होती जाएगी हाइड्रोकार्बन के पार्ट की वजह से, लेकिन जो लोअर, uh, जो लोअर मेंबर्स होंगे उनकी खराब स्मेल होगी, उनकी पंजेंट स्मेल होगी। So this is about the physical state and smell. Screenshot ले लें एक बार इसका, फिजिकल स्टेट और स्मेल को लेकर। हालांकि aldehydes और कीटोन से ज्यादा physical properties मैं आपको बता दूं अल्कोहल की ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको सेलेक्ट करना हो कि अल्कोहल की पढ़कर जाना है या एल्डिहाइड कीटोन की, कोई एक ही पढ़ सकते हो टाइम के अभाव के कारण। वैसे तो देखो मेरे हिसाब से तो पढ़ो दोनों, लेकिन एक को ज्यादा अगर आपको फोकस करना है तो आप अल्कोहल की physical properties को फोकस करना, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी प्रॉपर्टीज है। बट येट अगेन ये भी सिलेबस में है तो हर चीज इंपॉर्टेंट वैसे होती ही है। बॉइलिंग पॉइंट्स की चर्चा करते हैं, बॉइलिंग पॉइंट्स की।
अब हमने कहा है कि भाई जो कार्बोनिल पार्ट है सी डबल बॉन्ड ओ, ये जो कार्बोनिल पार्ट है, ये कार्बोनिल पार्ट 100% पोलार नेचर का है। हमें पता है ये जो कार्बोनिल पार्ट है ये 100% पोलार नेचर का है। क्यों पोलार नेचर का है? Because oxygen will acquire a negative charge and this carbon will acquire a positive charge. ये ऑक्सीजन नेगेटिव होगा और ये कार्बन क्या होगा आपका, पॉजिटिव होगा। तो नेगेटिव और पॉजिटिव आपका यहां पर रहेगा, जिस वजह से यहां पर पोलैरिटी डेवलप होगी। बोले तो डायपोल डायपोल इंट्रैक्शन आएगा एक मॉलिक्यूल का दूसरे मॉलिक्यूल से, जो कि again van der Waals force of attraction का टाइप है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है ये डायपोल डायपोल। इस डायपोल की वजह से क्या होगा, एक एल्डिहाइड जिसका कार्बोनिल का डायपोल है वो दूसरे एल्डिहाइड के मॉलिक्यूल जो कि उसमें भी कार्बोनिल का डायपोल है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर कर रखेगा। उसको क्या करके रखेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखेगा, यानी कि यहां पर molecules will be held together strongly. और अगर मॉलिक्यूल को बॉईल करना है तो आपको ज्यादा हीट देनी पड़ेगी क्योंकि उनको दूर करना मुश्किल होगा। दूर करने के लिए आपको ज्यादा हीट एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, मतलब हायर टेम्परेचर तक ले जाना पड़ेगा, मतलब बॉइलिंग पॉइंट जनरली हाई होगा, एटलीस्ट एटलीस्ट हाइड्रोकार्बन से तो हाई होगा। मैं अल्कोहल की बात नहीं कर रहा, अल्कोहल में भी डायपोल है, लेकिन अल्कोहल में तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है भाई, मतलब डायपोल के पप्पा ही है, तो पिताजी हैं डायपोल के, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग अल्कोहल में जो मिलता है, अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट को कंपेयर भी नहीं कर सकते यहां पर, अल्कोहल का तो बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा, लेकिन एल्डिहाइड और कीटोन का भी अच्छा खासा बॉइलिंग पॉइंट होगा, just because of the dipole dipole interaction occur due to this carbonyl group, just because of the dipole dipole interaction occur due to this carbonyl group. तो यहां पर देखेंगे boiling points of aldehydes, boiling points of aldehydes and ketones are higher than those of hydrocarbons. देखो हाइड्रोकार्बन से तो ज्यादा होंगे क्योंकि हाइड्रोकार्बन में तो इतना भी डायपोल नहीं है। हाइड्रोकार्बन मतलब क्या, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, उसमें क्या है, सिंपल कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है भाई, और कार्बन और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज आर ऑलमोस्ट सेम। हम ये बचपन से बोलते आ रहे हैं कि कार्बन और हाइड्रोजन दोनों शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन पे यकीन करते हैं, तो किसी के पास भी इलेक्ट्रॉन को पुल करने की अच्छी टेंडेंसी नहीं है जितनी ऑक्सीजन के पास है। ऑक्सीजन तो इलेक्ट्रोनेगेटिव है भाई, चोरों की संख्या श्रृंखला में दूसरे नंबर का आदमी है ये। तीन सबसे बड़े चोर याद है कि नहीं याद है? जितने लोग मुझसे केमिस्ट्री बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हैं, साल दो साल से फॉलो कर रहे हैं, उन्हें पता होना चाहिए भाई केमिस्ट्री के तीन शातिर चोर। फोन याद रखना, फोन, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ये तीन शातिर चोर हैं। These are three most electronegative elements, these are three most electronegative elements. तो ये तीन सबसे शातिर चोर है फोन। पहले नंबर पे कौन है? फ्लोरीन। ये तो मतलब सबसे बड़ा चोर है, सारे चोरों का पप्पा है ये तो। उससे कम है थोड़ा ऑक्सीजन, लेकिन अपने आप में वो भी दमदार है। और उससे कम है नाइट्रोजन, जो अगेन थर्ड नंबर पे, लेकिन तीनों दमदार हैं भाई। तो ये तीनों तो चोरी करेंगे ही, मतलब कहीं भी इलेक्ट्रॉन देखेंगे, बॉन्ड देखेंगे तो उसको अपनी तरफ शिफ्ट कर लेंगे और अपने ऊपर एक नेगेटिव चार्ज लाएंगे, और जिससे शिफ्ट करेंगे सामने वाला उसके ऊपर पॉजिटिव लाएंगे। तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, ये पोल्स आ गए, और दो पोल्स आ गए तो डायपोल्स आ गया, तो ये एक डायपोल बन गया। ऐसे ही दूसरा एल्डिहाइड भी एक डायपोल बनेगा, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा जो हाइड्रोकार्बन में नहीं है, तो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन एल्डिहाइड में होने की वजह से मॉलिक्यूल्स बहुत स्ट्रांग रहेंगे। क्यों स्ट्रांग रहेंगे? क्योंकि इस डायपोल का प्लस दूसरे डायपोल के माइनस को अट्रैक्ट करेगा, इस डायपोल का माइनस दूसरे वाले कार्बोनिल के माइनस प्लस को अट्रैक्ट करेगा, ये माइनस दूसरे वाले प्लस को अट्रैक्ट करेगा, तो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन हो जाएगी ये। इसलिए aldehydes और Ketones का बॉइलिंग पॉइंट इवन ईथर से भी ज्यादा है, हाइड्रो, हाइड्रोकार्बन से ज्यादा है बट ईथर से भी ज्यादा है, बशर्ते कंपेरेबल मॉलिक्यूलर मास हो। मतलब दोनों का जो आप कंपैरिजन कर रहे हो मॉलिक्यूल्स का, उनमें मासेस कंपेरेबल हो। ऐसा नहीं हो कि आपने हाइड्रोकार्बन का बहुत ज्यादा मास ले लिया, एल्डिहाइड का बहुत कम मास ले लिया, तो फिर हाइड्रोजन का भी जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो ज्यादा होगा, क्योंकि आपने ज्यादा मॉलिक्यूलर मास वाला लिया है। और मॉलिक्यूलर मास से van der Waals force of attraction बढ़ता है भाई, ये देख लिया अपन ने, मॉलिक्यूलर मास से van der Waals force of attraction बढ़ता है, तो फिर इस वजह से आपको ये देखने को मिलेगा कि वहां भी बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा। इसलिए जब आप दो चीजों को कंपेयर करते हो तो you always compare them with the comparable molecular mass. मतलब आपने तीन कार्बन का हाइड्रोकार्बन लिया है तो तीन कार्बन का एल्डिहाइड से कंपेयर करो, चार कार्बन का अगर एल्डिहाइड लिया है, अगर चार कार्बन का एल्डिहाइड लिया है तो चार कार्बन के हाइड्रोकार्बन से कंपेयर करो, मॉलिक्यूलर मास कंपेरेबल है, तब ये डायपोल डायपोल को आप प्रायोरिटी दे सकते हो। The reason behind this fact is the dipole-dipole interaction between the opposite ends of the CO dipoles. यही मैंने चर्चा करी है। कार्बोनिल का जो डायपोल है, उस कार्बोनिल के डायपोल में जो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है, उस डायपोल इंटरेक्शन की वजह से ही यहां पर बॉइलिंग पॉइंट और जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो एल्डिहाइड और कीटोन का ज्यादा होगा। तो इस वजह से ही बॉइलिंग पॉइंट एल्डिहाइड और कीटोन का क्या होगा, ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। बॉइलिंग पॉइंट आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। क्लियर बात? बिल्कुल सही बात। Further, solubility decreases with increase in molecular mass. Solubility का खेल क्या होगा? सॉल्युबिलिटी जितना आप मॉलिक्यूलर मास बढ़ाओगे पोलार मीडियम में घटेगी। वैसे तो देखो aldehydes पोलार होते हैं क्योंकि डायपोल डायपोल बन रहे हैं, डायपोल मतलब पोल्स आ रहे हैं, और Chemistry में आपको पता है कहावत है कि पोलार ही पोलार को डुबाता है, नॉन पोलार ही नॉन पोलार को डुबाता है। हम कहते हैं ना अपने जीवन में अपना ही कोई अपने को डुबाता है, मतलब अपने जीवन में ये कहीं ना कहीं तो प्रैक्टिकली पॉसिबल है ही कि अगर आज तुम कहीं दुख में हो तो किसी अपने की वजह से ही हो सकते हो दुख में, ठीक है। तो वही Chemistry में कहावत है कि कोई अपना ही अपनों को डुबाएगा, मतलब कोई पोलार ही पोलार को डुबाएगा, कोई नॉन पोलार ही नॉन पोलार को डुबाएगा।
Aldehydes are polar because they have charges. Polar मतलब जिनमें चार्जेस आ सके, प्लस और माइनस आ सके, पोलार हो भैया। और पोलार पोलार में ही डूबेगा, जैसे पानी, अल्कोहल, ये सब पोलार है, इसी में डूबेगा, लेकिन एक लिमिटेड कार्बन की संख्या तक, क्योंकि आपने अगर कार्बन की संख्या बढ़ाई तो कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी बढ़ेगा, मतलब कहने को हाइड्रोकार्बन का पार्ट बढ़ेगा। और अगर हाइड्रोकार्बन का पार्ट बढ़ गया तो एक चीज कंफर्म है कि नॉन पोलार पार्ट बढ़ने लग गया है, because hydrocarbons are non polar, because hydrocarbons, because hydrocarbons are 100% non polar, they are not polar, they are non polar. If hydrocarbon part is increasing inside the aldehyde, तो पोलार पार्ट तो एक ही था कार्बोनिल, आप पीछे पीछे कार्बन बढ़ा रहे हो, कार्बन बढ़ा रहे हो तो भैया हाइड्रोजन बढ़ रहा है, हाइड्रोजन बढ़ रहा है बोले तो हाइड्रोकार्बन बढ़ रहा है, हाइड्रोकार्बन बढ़ रहा है मतलब नॉन पोलर डोमिनेटिंग होता जा रहा है, नॉन पोलर डोमिनेट करता जा रहा है, तो फिर ये धीरे धीरे सॉल्युबिलिटी घटाएँगे। किसमें? पोलार मीडियम में घटाएँगे। पानी के अंदर डुबा कर रखा है तो कम कर देंगे सॉल्युबिलिटी, क्योंकि पानी बोलता है मैं पोलार लोगों को डुबाता हूं, जब तुम हाइड्रोकार्बन बढ़ा रहे हो तो तुम नॉन पोलार पार्ट बढ़ा रहे हो, तो तुम्हारी जो सॉल्युबिलिटी मैं कम कर दूँगा। अल्कोहल में भी कम हो जाएगी, जितने भी पोलार सॉल्वेंट्स होंगे जिनमें चार्जेस आ सकते हैं उन सब में उसकी सॉल्युबिलिटी कम होगी as the number of carbon increases. तो हायर aldehydes, हायर Ketones अच्छे सॉल्युबल नहीं होते पानी में। Lower aldehyde members, lower ketones, lower aldehyde जैसे फॉर्मल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, प्रोपेनल, ब्यूटेनल तक, Ketones में प्रोपेनोन, ब्यूटेनोन, पेंटेनोन तक, ये सब पानी में अच्छे से डूब जाते हैं, लेकिन इसके ऊपर गए तो ये पानी में अच्छे से नहीं डूबेंगे, सॉल्युबिलिटी कम होगी। डूब सकते हैं लेकिन उतने अच्छे से नहीं डूबेंगे, सॉल्युबिलिटी कम होगी बिकॉज हाइड्रोकार्बन पार्ट बढ़ेगा, क्योंकि नॉन पोलर पार्ट बढ़ेगा। क्लियर हो गया भाई? So lower aldehydes and ketones containing up to 4 carbon atoms, देखो 4 कार्बन एटम्स तक they are soluble in water, तो 4 कार्बन एटम्स तक they are all soluble in water, तो 4 कार्बन एटम्स तक they have the perfect solubility inside water और इन एनी पोलर सॉल्वेंट। वाटर की जगह आप पोलर सॉल्वेंट कोई सा भी बोल सकते हो तो भी काम आपका हो जाएगा। संपट पड़ गई बात, लपक के क्या करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। लपक के इसका स्क्रीनशॉट लेंगे भाई, फिर हम लोग बात को आगे बढ़ाएँगे। उम्मीद करते हैं पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा ये कंसेप्ट। तो भैया यहां पर हम लोगों ने डिस्कस कर लिए पूरी physical properties of aldehydes and ketones. दो तीन प्रॉपर्टीज है लेकिन काम की है। अगर आप पूछो मुझसे physical properties किसकी ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो मैं हमेशा कहूंगा अल्कोहल की physical properties सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग आता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हो जाता है। इस पर बेस्ड वो physical properties पे ही क्वेश्चन पूछेंगे, और बीते सालों में भी अल्कोहल की फिजिकल प्रॉपर्टी पर क्वेश्चन ज्यादा आया है।
या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड पर आया। कार्बोक्सिलिक एसिड में भी क्योंकि तुमको हाइड्रोजन बॉन्ड मिलेगा, मैं बताऊंगा कैसे। तो physical property carboxylic acid की भी इंपॉर्टेंट है, एटलीस्ट इनकी प्रॉपर्टी से तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। <coughs> जो एल्डिहाइड और कीटोन की प्रॉपर्टीज पढ़ी है फिजिकल, उससे तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गया? तो यहां पर खत्म होती है हमारी सारी physical properties. अगले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्या, केमिकल प्रॉपर्टीज, यानी कि अब हम शुरुआत करेंगे एल्डिहाइड और कीटोन की केमिकल प्रॉपर्टीज की, जो बहुत लेंदी टॉपिक होगा, इसलिए हम उसको भी डिफरेंट पार्ट्स में आपके लिए लेकर आएंगे। Part one, part two, part three, part four, उसमें ज्यादा पार्ट्स होंगे, लेकिन वो इंश्योर करेंगे कि आपने हर एक टॉपिक को आपको डिटेल पढ़ाया गया हो, आपको डिटेल्ड वे में समझाया गया हो, और कोई भी टॉपिक बस सुपरफिशियल या ऊपर के लेवल पर ना बताया गया हो। इसलिए बड़े पार्ट्स हम लोग लार्ज नंबर ऑफ पार्ट्स में उस टॉपिक को लाएंगे, क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टीज बहुत ज्यादा है। लेकिन ये मिलेगा आपको अगला वीडियो। बाकी Magnet Brains के प्लेटफॉर्म के बारे में आपको पता ही है, नर्सरी से लेकर क्लास 12 तक के सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स आपको Magnet Brains की वेबसाइट पर भी मिलते हैं। यूट्यूब चैनल पर तो आप देख ही रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और वेबसाइट पर जाकर एक्सप्लोर जरूर करना, क्योंकि अगर आप कोई competitive exam CUET, Olympiad, NTSE, UP Bihar board specific या कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम गवर्नमेंट सेक्टर का जैप, कैब, यूपीएससी, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, तो वहां पर आपको वेबसाइट पर सिंपल क्या करना है, उस एग्जाम को सेलेक्ट करना है, या आपकी कोई क्लास है तो आपको क्लास सेलेक्ट करना है, seventh class, eighth class, twelfth class, eleventh class, subject select करना है, और सब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद आपको पूरा कोर्स मिल जाएगा उस सब्जेक्ट का, प्रॉपर चैप्टर की सीक्वेंस मिलेगा, चैप्टर के बाद अंदर टॉपिक का सीक्वेंस होगा, टॉपिक के अंदर सब टॉपिक होंगे। और सिर्फ कंसेप्ट वीडियोस ही नहीं मिलेंगे, इसमें आपको सीबीएसई का सैंपल पेपर, Magnet Brains का खुद का जो सैंपल पेपर है उसका सोल्यूशन, उसका detail discussion, previous year questions जितने हैं उनका डिटेल डिस्कशन, एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन आंसर्स है उनके डिटेल्ड सॉल्यूशंस वीडियो के फॉर्मेट में, उसके अलावा आपका one shot revision, online test series, मतलब आपका पूरा जो एग्जाम के लिए आपको जरूरी चीजें होती हैं वो सारी चीजें आपको वेबसाइट पर मिलेंगी। और सबसे अच्छी बात, कोई कॉस्टिंग नहीं है, कोई सब्सक्रिप्शन अमाउंट नहीं है, कोई आपको पैकेज नहीं खरीदना, कोई कूपन कोड का झंझट नहीं है, 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है। एकमात्र चैनल है दुनिया का जो 100% फ्री कंटेंट इतना सारा आपको दे रहा है। और अब तो भैया बुक्स और ई बुक्स भी आ गई है, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पर एक लिंक है, आप क्लिक करोगे, आप बुक्स और ई बुक्स के सेक्शन में पहुंच जाओगे, वहां से आप Magnet Brains की बुक्स को ऑर्डर भी कर सकते हो और ई बुक्स को डाउनलोड भी कर सकते हो। तो भैया इंतजार किस चीज का कर रहे हैं? अगर आप कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो बस इतना करें कि जितने भी तुम्हारे फ्रेंड सर्कल है, स्कूल के, कोचिंग के, कॉलोनी के, सोसाइटी के, इन सब के साथ शेयर करें, इन सबको बताएं, चैनल का लिंक भी शेयर करें, यूट्यूब चैनल का, और वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम को भी शेयर करें। जितने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल है, सब पर इसका लिंक शेयर करें और लगातार वीडियोज उनको देते जाएं अपडेट कि आज ये पढ़ाया, कल ये पढ़ाएंगे, जिसको ये पढ़ना है यहां से पढ़ ले, ये प्रमोट करते रहा करो, ये बेस्ट कंट्रीब्यूशन होगा तुम्हारी तरफ से। इसी तरीके से Magnet Brains को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Stay tuned, stay connected, thank you.